नमस्कार मेरे मित्रों, मैं ankit kesharwani आपका अपने इस YouTube channel Ankit-TheKesharwani में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि modicare में डायरेक्टर रैंक को क्वालिफाई करने पे कंपनी आपको चार तरह की इनकम देती है। पहली इनकम आती है परफॉर्मेंस बोनस, दूसरी इनकम आती है आपको director bonus, तीसरी इनकम आती है आपको bike bonus और चौथी इनकम आती है नेशनल ट्रैवल फंड। आप सभी लोगों को एक सबसे बड़ी समस्या होती है कि सर इन चारों बोनस को हम कैसे कैलकुलेट करें, कैसे सरल शब्दों में जानें कि किस केस में मेरा कितना पैसा बनेगा। तो आज इस वीडियो में मैं आपको सरल शब्दों में बताने जा रहा हूं कि bike bonus कैसे कैलकुलेट करेंगे, director bonus कैसे कैलकुलेट करेंगे और नेशनल ट्रैवल फंड कैसे कैलकुलेट करेंगे। ये सारी चीज़ें मैं आपको सिर्फ एक वीडियो में बताने जा रहा हूं, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, अपनी टीम के साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ प्री कंडीशन बताना चाहूँगा जो आपका जानना ज़रूरी है। तो पहला प्री कंडीशन ये है कि modicare में director bonus को पाने के लिए या डायरेक्टर रैंक को क्वालिफाई करने के लिए आपको मिनिमम 60 पीवी की सेल्फ शॉपिंग करनी होगी। इससे कम आपने अगर शॉपिंग की और आपने मान लो रिक्वायर्ड जीपीवी का बिजनेस भी कर लिया, तब भी आपको director bonus नहीं मिलने वाला है। दूसरे जीपीवी की दूसरे अगर कंडीशन की बात करूं जो आपका जानना जरूरी है वो है भैया modicare में डायरेक्टर रैंक को क्वालिफाई करने के लिए आपको 1200 पीजीपीवी का बिजनेस करना होगा, तभी आप डायरेक्टर रैंक क्वालिफाइड माने जाएंगे। तीसरी चीज की अगर मैं बात करूं तो modicare के नए प्लान में जो कि ग्लोबल प्लान है उसमें कंपनी ने रोल अप पीवी का कॉन्सेप्ट हटा दिया है। मतलब किसी भी केस में अब आपको रोल अप पीवी नहीं मिलने वाला है अपने डाउनलाइन से अगर आपका डाउनलाइन नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर हो जाता है। चौथी चीज जो आपका जानना जरूरी है कि modicare के नए प्लान में हर महीने जीरो रैंक हो जाती है। इसका मतलब यह है कि आपको हर महीने director bonus क्वालिफाई करने के लिए पुराने प्लान के ही तरह इस, इसमें भी आपको 1200 जीपीवी का बिजनेस करना होगा। एक और चीज जान लीजिएगा, modicare के नए प्लान के अकॉर्डिंग bike bonus अब modicare डायरेक्टर को भी देगी, सीनियर डायरेक्टर रैंक को भी देगी और ईडी रैंक को भी देगी। अभी मई तक कंपनी सिर्फ bike bonus को डायरेक्टर रैंक लोगों के लिए ही देती थी, अब कंपनी ने इसका क्राइटेरिया बढ़ा दिया है, सभी लोगों को मिलने वाला है। चलिए अब हम एग्जाम्पल के माध्यम से शुरुआत करते हैं कि सारा फंड कैसे कैलकुलेट करेंगे। चलिए पहला एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आप हैं, आपने 30 पीवी की शॉपिंग की और आपने अपने नीचे 3 लोगों की आईडी लगाई ए बी सी। ए से आया 400 जीपीवी का बिजनेस, बी से आया 400 और सी से भी आया 400 जीपीवी का बिजनेस। तो इस केस में आपका कितना director bonus बनेगा, कितना bike bonus, कितना नेशनल ट्रैवल फंड बनेगा, उसके बारे में हम समझते हैं। तो देखिए पहले कंपनी क्या चेक करेगी आपका, कंपनी चेक करेगी भैया टोटल जीपीवी आपने कितना किया, वो किया 1200।
और 30 आपका सेल्फ शॉपिंग, तो टोटल हो जाएगा 1230। ठीक है, आपकी रैंक क्या होगी? रैंक होगी modicare के नए प्लान के अकॉर्डिंग 1200 जीपीवी से ज्यादा बिजनेस करने पे आपका रैंक हो जाएगा 11%। और इस केस में अगर हम परफॉर्मेंस बोनस की बात करें, मतलब जो डिफरेंशियल इनकम मिलने वाली है वो मिलेगी आपको दस सौ इकसठ रुपए। इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे, इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी एक बना रखी हुई है कि modicare में डिफरेंशियल इनकम कैसे कैलकुलेट करें। आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसको जाइए देखिए और सीखिए कि modicare में परफॉर्मेंस बोनस कैसे कैलकुलेट करते हैं। इस वीडियो में मैं उसके ऊपर बात नहीं करता हूं। चलिए, bike bonus, director bonus और नेशनल ट्रैवल फंड आपको इस केस में नहीं मिलने वाला। अब आप शौक हो गए होंगे कि भैया क्यों नहीं मिलेगा, मैंने तो 1200 जीपीवी का बिजनेस कर लिया, मुझे क्यों नहीं दोगे? तो जान लीजिए, रीजन जान लीजिए। modicare ने क्या कहा था कि भैया आपको director bonus, जितना भी आपको बोनस लेना है उसको पाने के लिए आपको मिनिमम 60 पीवी की सेल्फ शॉपिंग करनी थी अपनी आईडी पे। लेकिन भैया आप चालाक आदमी थे, आपने 30 पीवी की शॉपिंग की, तो आपके डाउनलाइन ने बिजनेस करके भी आपको दे दिया, फिर भी आपको कोई भी बोनस नहीं मिलने वाला है। कारण आपको मैंने बता दिया है कि आपने अगर 60 पीवी का बिजनेस किया होता, 60 पीवी की सेल्फ शॉपिंग किया होता तो आपको सारे बोनस मिल जाते, लेकिन इस केस में आपको यहां पे कुछ भी नहीं मिलने वाला सिवाय परफॉर्मेंस बोनस के। ठीक है, ये एग्जांपल समझ में आया। चलिए दूसरे एग्जांपल के माध्यम समझते हैं। मान लीजिए ये है आप, आपने 100 पीवी की सेल्फ शॉपिंग की, आपने अपने नीचे 4 लोगों की आईडी लगाई, A B C D. A ने 300, बी ने 300, सी ने 300 और डी ने भी 300 जीपीवी का बिजनेस किया। तो इस केस में आपको क्या-क्या बोनस कितना बनेगा उसको हम कैलकुलेट करते हैं। तो कंपनी अगेन चेक करेगी, टोटल जीपीवी 1200 डाउनलाइन से आया, 100 आपने सेल्फ शॉपिंग किया तो टोटल जीपीवी हो गया 1300, आपकी रैंक हो जाएगी 11%। और ए बी सी डी की रैंक की बात करूं तो इनकी रैंक होगी 8%। अगर आपको ये नहीं पता कि किस जीपीवी पे या किस पीवी पे आपका कितना रैंक बनेगा तो मैं स्क्रीनशॉट में एक आपको आ, अंक तालिका चिपका देता हूं, रैंक का जो सिस्टम है वो चिपका देता हूं, उसके माध्यम से आप पता कर सकते हैं। ठीक है, अब हम कैलकुलेट करते हैं director bonus, bike bonus और नेशनल ट्रैवल फंड। इन तीनों को कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले जो आपको जानना जरूरी है, जो चीज कैलकुलेट करना जरूरी है वो है डायरेक्टर पॉइंट। जी हाँ, डायरेक्टर पॉइंट के माध्यम से ही आपके सारे बोनस कैलकुलेट होते हैं, इस चीज को आप याद रखिएगा। तो director bonus कैसे कैलकुलेट करना है, डायरेक्टर पॉइंट्स को कैलकुलेट करने के लिए आपका जो भी पीजीपीवी लेग है उसका 6% ले लीजिए, वही आपका डायरेक्टर पॉइंट्स कहलाएगा। तो यहां पे ए बी सी डी ये आपकी पीजीपीवी लेग है और आपका सेल्फ शॉपिंग 100 किया तो 1300 का 6%, 1300 का 6%, 6% क्यों लिया जाता है, ये कंपनी के साइड से डिफाइन किया गया है, तो इसमें आप ज्यादा दिमाग मत लगाइएगा। तो 1300 का 6% और इस 1300 पीवी को हम बीवी में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो बीवी में कन्वर्ट करने के लिए 27 से मल्टीप्लाई किया जाता है, क्योंकि modicare में एक पीवी की वैल्यू 27 बीवी होती है। तो यहां पे आपका डायरेक्टर पॉइंट्स निकल के आ जाएगा इक्कीस सौ छह डायरेक्टर पॉइंट्स निकल के आएगा। अब इसी के बेस पे सारा कैलकुलेशन होगा। तो इसके बेस पे director bonus की बात करें तो कंपनी क्या कहती है, जितना डायरेक्टर पॉइंट आपने निकाला हुआ है उसको मल्टीप्लाई बाई कर दीजिए 0.816 से। ये director bonus की इंडेक्सिंग वैल्यू थी मई 2022 के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा कम थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है, एक दो पॉइंट कम हो सकते, एक दो पॉइंट ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन मई के हिसाब से ये 0.816 था। तो डायरेक्टर पॉइंट को इंडेक्सिंग वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो तो जो director bonus बनेगा वो लगभग लगभग 1718 रुपए बनेगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं bike bonus. तो bike bonus की मई में जो इंडेक्सिंग वैल्यू थी वो थी 0.90। तो डायरेक्टर पॉइंट जो आपने निकाला था उसको मल्टीप्लाई बाई कर दीजिए 0.90 से, तो आपका bike bonus निकल के आ जाएगा अठारह सौ पंचानवे रुपए। और अगर हम नेशनल ट्रैवल फंड की बात करें, जो कंपनी आपको घूमने फिरने के नाम से पैसा देती है, तो डायरेक्टर पॉइंट को अगर मल्टीप्लाई बाई कर दोगे 0.47 तो आपका नेशनल ट्रैवल फंड मिल जाएगा आपको, वो मिलेगा 990 रुपए। एक चीज याद रखना, bike bonus आपके बैंक अकाउंट में आएगा, director bonus आपके बैंक अकाउंट में आएगा, लेकिन national travel fund company reserve करती है। लेकिन अभी ऑफर के तहत अक्टूबर तक कंपनी नेशनल ट्रैवल फंड भी आपके बैंक अकाउंट में देगी, लेकिन जनरली ये पैसा कंपनी के पास रिजर्व रहता है और आप इसको घूमने फिरने के नाम से यूज कर सकते हो। तो ये एग्जाम्पल समझ में आया। चलिए हम तीसरे एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। तीसरा एग्जाम्पल क्या है, आप, आपने 60 पीवी की सेल्फ शॉपिंग किया, आपने अपने नीचे 4 लोगों की आईडी लगाई A B C D. A ने 1200 जीपीवी का बिजनेस किया, बी ने 300, सी ने 400, डी ने 500। तो इस केस में आपको कितना बोनस बनेगा उसके बारे में हम जानते हैं। टोटल जीपीवी कितना हुआ कैलकुलेट कर लीजिए 2460। और पीजीपीवी की बात करें तो 1260। क्यों? क्योंकि ए का बिजनेस पीजीपीवी नहीं काउंट होगा, क्योंकि ए भैया डायरेक्टर बन गए 1200 जीपीवी का बिजनेस करके। तो यहां पे आपकी रैंक क्या हो जाएगी, सीनियर डायरेक्टर। क्यों? क्योंकि ए के डायरेक्टर क्वालिफाई करने से आपको साइड में करना था, बी सी डी से जो बिजनेस होना था वो होना था 900 का, और आपने किया 1260, तो साइड आपने मेंटेन कर लिया, आपकी रैंक हो जाएगी सीनियर डायरेक्टर। ए की रैंक हो जाएगी डायरेक्टर, बी सी डी की रैंक क्या होगी 8%। तो इस केस में आपको डायरेक्टर पॉइंट्स निकालने होंगे, क्योंकि director bonus निकालने के लिए पहले हमें डायरेक्टर पॉइंट्स निकालने होंगे। तो ये कैलकुलेशन बड़े ध्यान समझिएगा, एक सरल शब्दों में मैं आपको बताता हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। जितना भी पीजीपीवी लेग है उसका 6% कैलकुलेशन लिया जाता है, और जो डायरेक्टर लेग होती है उसका 5% डायरेक्टर पॉइंट को कैलकुलेट करने के लिए। तो ए का 1200 का 5% और बी सी डी को मिला के अगर पीजीपीवी देखें तो 1260 का 6%, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका 3661 डायरेक्टर पॉइंट्स बन जाएगा और इसी के बेस पे पैसा कैलकुलेट होगा। तो director bonus अगेन 3661 का मल्टीप्लाई कर दो 0.816 से, तो director bonus लगभग लगभग उनतीस सौ सत्तासी रुपए बनेगा।
bike bonus के लिए आप छत्तीस सौ इकसठ डायरेक्टर पॉइंट्स को आप मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट नाइन जीरो से, तो आपका बत्तीस सौ पंचानवे रुपए के आसपास bike bonus बनेगा। और नेशनल ट्रैवल फंड की बात करें, छत्तीस सौ इकसठ का मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कर दो आप पॉइंट फोर सेवन से, तो आपका सत्रह सौ बीस रुपए नेशनल ट्रैवल फंड बनेगा। और इसके साथ साथ आपको परफॉर्मेंस बोनस भी बनेगा। और टोटल इनकम जोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग सात से आठ हजार रुपए की आपकी इनकम यहाँ पे हो जाएगी। चलिए लास्ट एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। एग्जाम्पल नंबर चार, थोड़ा सा खतरनाक एग्जाम्पल लेते हैं। आप हैं और आपके नीचे तीन लेग है और एक लेग ने दो लोगों को जोड़ दिया, तो इस केस में आपका कितना पैसा बनेगा आपकी स्क्रीन पे स्ट्रक्चर दिख रहा होगा। चलिए कैलकुलेट करते हैं। तो आपने साठ पीवी की सेल्फ शॉपिंग की, ए ने दो सौ जीपीवी का बिजनेस किया, बी ने अपनी नीचे दो लोगों की आईडी लगा दी जिसमें डी ने बारह सौ जीपीवी का बिजनेस किया और ई ने पाँच सौ जीपीवी का बिजनेस किया और सी ने दो सौ जीपीवी का बिजनेस किया। तो इस केस में आपको कितना बोनस बनेगा चलिए कैलकुलेट करते हैं। तो अगेन कैलकुलेशन का सेम क्राइटेरिया, जीपीवी कैलकुलेट करिए, इक्कीस सौ साठ हुआ, और वाई का मतलब आप अपना पीजीपीवी कैलकुलेट करिए तो बी वाली लेग को हटा दीजिए, ए और सी की लेग पीजीपीवी लेग कहलाएगी, तो यह हुआ चार सौ। अब इस केस में बी की रैंक क्या हुई? बी की रैंक हुई नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर। पूछो क्यों? क्योंकि बी के नीचे जो लेग थी डी, वो क्वालिफाइड डायरेक्टर हो गई है और बी को साइड से करने थे नौ सौ जीपीवी का बिजनेस, लेकिन बी ने किया सिर्फ पाँच सौ जीपीवी का बिजनेस, तो बी भैया कहलाएंगे नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर। और डी रैंक की बात करें, जिसने बारह सौ जीपीवी का बिजनेस किया वो भैया कहलाएगा क्वालिफाइड डायरेक्टर। और आपकी बात करें, आपकी यू की बात करें, तो वो भी भैया हो जाएगा नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर, क्योंकि बी की लेग को छोड़ के उसको करने थे नौ सौ जीपीवी का बिजनेस, लेकिन भैया ने किया सिर्फ चार सौ पीजीपीवी का बिजनेस, तो भैया आप भी कहलाओगे नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर you की रैंक। और इस केस में आपको ना ही रोल अप पीवी मिलेगा, क्योंकि नए प्लान में रोल अप पीवी है नहीं है, और director bonus ना ही बी को मिलेगा ना ही आपको मिलेगा। और मिलेगा किसको director bonus? सिर्फ डी को, क्योंकि उसने क्वालिफाइड डायरेक्टर रैंक को क्वालिफाई किया। bike bonus भी नहीं आने वाला है, ना ही नेशनल ट्रैवल फंड आपको इस केस में आने वाला है। तो मतलब किसी भी केस में अगर आप नॉन क्वालिफाइड सीनियर डायरेक्टर बनते हो, नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर बनते हो, तो ना ही आपको director bonus मिलेगा, ना ही आपको bike bonus मिलेगा और ना ही आपको नेशनल ट्रैवल फंड मिलेगा। I hope आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझ में आ गया होगा और इसके बाद आपको कोई भी तकलीफ नहीं होगी कैलकुलेट करने का। बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्या अब आप कैलकुलेट करना सीख गए हैं, खुद से आप ये सारे बोनस को कैलकुलेट कर लेंगे या नहीं कर लेंगे, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, आपको एक क्विक जानकारी देनी थी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, अपने टीम के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।